और काफी ओसम लुक है इसमें आपको फुली है लीटी हैट लांप मिलता है गारी के अंदर आपको देखने को मिलेगा और अगर बात करते हैं कि और लुक के बारे में तो दोस्तों एक नजर मेंनीचे मटगाड है मेंटर भी और दिखा देता हूं मीटर देख सकते हैं यहां पर आपको गारी के अंदर फुली डिजिटल मीटर भी लेगा जितनी भी ऑप्शन होते हैं फीचर्स होते हैं वो सारे आपको मीटर में देखने को मिलेगा हलो वाइज वालकम बैक टू माई यूटूब चैनल तो दोस्तो हाजिर हूं आपके सामने दोस्तो हीरो ने अपनी इक पावर फुल लॉंज किये चार्सोचाहलिस सीसी में तो बाइक का नाम मैं आपको दिखा देता हूं पहले जिञे सकते हैं मैवरिक है 440 cc में हीरो ने अपनी एक पावरफुल बाइक लॉंच करी है जो की मार्किर में उधर चुकी है दोस्तों अभी चल रही है इसकी बोकिंग आपको जो है ये बाइक अगर लेनी है तो आपको दोस्तों पहले ही बुक करनी पड़ी उसके बाद में आपको बाइक देखने को मिलेगी अभी शोरूम पर मैं आ रहा हूँ शोरूम पर अभी इसका जो है डैमो पीस लगा हुआ है वागी जो है फिर बाइक में टाइम लगेगा आपको मंगाने के लिए क्योंकि इसकी बुकिंग चल रही है अभी और इकनी जल्दी अवेलेबल नहीं बारी शोरूम पर तो दोस्तों बात करते हैं आज इस बाइक के बारे में इस बाइक के अंदर आपको क्या-क्या फीचर देखने को मिलेंगे प्राइस कितना होने वाला है और क्या-क्या कंपनी में मतलब आइससरी देती है बाइक की आवाज कैसी है यह सारी डिटेल जो है आपको इस ब्लोग में मिलने वाली है तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं तो बाइक के बारे में बताने से पहले मैं आपको दिखाता हूं बाइक की कुछ सिनिमेटिक शॉट्स तो दोस्तों बात करते हैं इस पाइक के बारे में मैंने अभी आपको दिखाए कुछ आप इसके सिनिमेटिक शॉट्स तो फ्रैंट से स्टार्ट करते हैं हम हैड्लाइट से स्टार्ट करेंगे तो दोस्तों देख सकते हैं भाई 440 CC में ये बाइक आती है और इसकी लुक की अगर बात करते हैं तो लुक जो है काफी प्याड़ी और काफी आशम लुक है इसमें आपको फुली हैलीटी हैड्लैम मिलता है गारी के अंदर आपको देखने को मिलेगा और अगर बात करते है मटगार पे डालते हैं उसमें कितना प्यारा और चोटा दे रखा है और जो गारी को बहुत ही मतलब यूनिक सी एक लुक देता है तो दोस्तो यार इसमें और फीचर्ट की बात करते हैं तो दोस्तो इस गारी के अंदर आपको देखने को मिलेंगे शोवा के इसमें सोकर दे रखे हैं यह देख रखे हैं जो सूपर वाइकों में लगके आते हैं शोवा कंपनी जो सोकर बनाती है तो आपको इस गारी के अंदर भी आपको सोवा की सोकस देखने को मिलेंगे बात करते हैं अगर इसकी पीचर के बारे में तो दोस्तों डॉयल चैनल आपको ABS गारी के अंदर देखने को मिलेगा डिस्क का साइज देखो काफी बड़ा है और काफी मतलब अलगी लुक देता है और टायर के हिसाफ जो अलैवल का जो लुक है न तो ऑसके हिसाफ से जो डिस्क के जा जो साइज दे रहा है और इस गाड़ी के अंदर आपको मिलता है लिक्विट पूल इंजन लगा हुआ है टाइड में कितना प्यारा लग रहा है गाड़ी जो है यार बहुत ही प्यारी और काफी ऑसम मना रखिए तो पूरी नजर डालते हैं एक बार एक बार मैं गाड़ी का आपको मीटर भी ओन करके दिखा देता हूं मीटर देखते हैं यहां पर आपको गाड़ी के अंदर फुली डिजिटल मीटर भी लेगा जितनी भी ऑप्शन होते हैं फीचर्स होते हैं वो सारे आपको मीटर में देखने को मिलेंगे इनने लिएका की अिरो परव जो हैं ग्राटिक सुल्गों नगा हुआ है जो हूब हुआ है इनन इन परतों कि तो ध कि देखातों में आपको देख सकते हैं इहाँ पर इतना बड़ा और काफी मतलब ज्यादा ब्रॉड इंजन दे रखा है गारी के अंदर तो एक निदर हम एक्जॉस पर भी डालते हैं तो दोस्तो अभी मैं आपको इसका साउंड भी चेक कराऊंगा कि साउंड कहसा इसका 44 cc के हिताब से तो जैसा मैंने कहा था आपको साउंड चेक कराऊंगा तो तो तुछ गाड़ी को साउंड है न वो काफी ओसम यार काफी बेस आ रहा है गाड़ी के अंदर जो है मलब एक सुपर भाइक वाला फील देरा आपको ये साउंड आपको लेकर निकलोगे राइट करोगे ना कहीं से अगर उड़ाते वह ले जाओंगे तो यार जो आगे गाड़ियां चल जो चोटी चोटी वह अपने आप उटो मेटली की आवाज सुदके साइड हो जाएंगी भाई साउंड बहुत प्यारा रहा है तो बहुत वासम साउंड है गाड़ी की कम्प्लीट लुप देखो दोस्तो यार गाड़ी को है काफी प्यारी बनाई है और नैकेट पाई के बहुत अच्छी लग रही है जो लोग यार भगाने के शोकिना ने देशिए इसके और इस्टन्ट वगेरा करने के तो है उन लोग इसाबसे गाड़ी बहुत अच्छी है काफी यूनिक पाई के लोग वाइस देखी जाए तो फ्यारी बहुत है चार्सो चालीज सीची में दोस्तो पावर जाए आपको काफी ज्यादा मिल जाती है तो यार मैं आभी इसके न सारे आपको फीचर्ट भी बता देता हूं इस गाड़ी के अंदर कितनी प पाउड करती है पैसे से 40 का बात करते हैं अगर इसके और फीचर्ट के बारे में तो दोस्तो इस गाड़ी के अंदर आपको डोयल चैनल एविएस का सिस्टम मिल जाता है जोयल चैनल आपको इसमें एविएस देखने को मिलेगा लिक्विट कूल इंजिर मिलता है इस 27 आपको इसमें पट इसके बात करते हैं अगर इसके और पीएम के बारे में तो दोस्तो और पीयम जो है इस गाड़े के पेल खारेओ मिल जाता है जैनल नाफश की बात करते हैं तो टेंग गाड़ी की दूस्तों होने वाली है 0.5-0.5-0.5-0.5-0.5-0.0 आप इसके इंदर टेंग पैट्रोल रिप्ल कर सकते हैं तैंक काफी बढ़ाते रखा है और दोस्तों यार जो लोग सवाल करते हैं कि गाड़ी के बेट का तो वेट कितना होता है गाड़ी का तो मैं आपको बता देता हूं तो इस गाड़ी के अंदर जो कमपनी में बेट रखा है वो है इसका 187 kg का इस गाड़ी के अंदर आपको वेट मिलता है इसका जो वेट है 187 kg वेट है सिंगल सेलेंडर वाइक है और जैसे कि आज कल चल रहा है यार दो हजाब चोविस ऑप्शन पैट्रोल को इस गाड़ी के अंदर भी आपको ऑप्शन देखने को मिलता है तो दोस्तो मैं चीज़ां इसके प्राइज की तो प्राइज मैं आपको बता देका ह। मैं अभि-것도 प्राइज निपना रहा ह। POLT दो कि वीडियो को पूरा देखें देखो पूरा देखोगे ना तोफ गाड़ी के बारे में आपको complete detail मिलेगी कुछ लोग होतें कि गाडी को तो इस लोग के अंदर मैंने आपको हर एक चीज़ डीटेल में बदा रखिए अगर आपको सब कुछ जानना है तो दोस्तों इस वीडियो को पूरा देखें पूरा देखोगे जब आपको सारी चीज़े समझ में आएंगी कि गाड़ी का प्राइस कितना है मालेश कितना देती ये सारी चीज़े आपको इस में बिल जाएगी वीडियो के अंदर तो इसलिए आप से रिक्वेस्ट के कि वीडियो को पूरा देखें पूरे वीडियो देखोगे तो आपको complete detail मिल पाएगी तो दोस्तो मैंने आपको इस बाइक के बादे में complete detail दे दिये I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी तो दोस्तो अगर आप हमारे चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना साथ ताथ वीडियो को भी लाइक कर देना कमेंड वोक्त में जरूर बदाना आपको ये बाइक कहते लगी तो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में